दोस्तों, अभी आप जिस भोले भाले 25 साल के नौजवान को देख रहे हो, ये कोई आम लड़का नहीं है। इसके पास एक ऐसी शक्ति है जिससे ये समय को स्थिर करके अपने मन मुताबिक कुछ भी कर सकता है। इस शक्ति को इस्तेमाल करके वो लड़कियों को निर्वस्त्र करके उनकी नंगी तस्वीर बनाता है। लेकिन दोस्तों, ये बचपन से ही ऐसा नहीं था और उसे आखिर कैसे ये शक्तियाँ मिली, चलिए जानते हैं। कहानी की शुरुआत में हम एक खूबसूरत लड़की को स्लो मोशन में गालियाँ देते हुए सुनते हैं। पीछे से हमें बेंटट्टा नाम का एक लड़का अपनी कहानी बताता है और कहता है, देखिए इसका नाम सूजी है, मेरा पहला सच्चा प्यार, लेकिन आज ये मेरे ऊपर किस वजह से भड़की हुई है मुझे कुछ नहीं पता। ये बस मुझे सुबह से गालियाँ दे रही है, मुझे ताना दे रही है, मुझे कोस रही है। तभी सूजी घर के सामानों को उठा उठा कर बेंटट्टा के मुंह पर मारती है और उससे ब्रेकअप करके वहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाती है। बेंटट्टा को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि सूजी ने आखिर किस लिए उसे छोड़ दिया, आखिर गलती ही क्या थी उस बेचारे की। आगे कॉलेज के कैफेटेरिया में बेंटट्टा सूजी को एक दूसरे लड़के के साथ लिपट लिपट कर बात करते हुए देखकर सोचता है कि शायद सूजी उससे प्यार करती ही नहीं थी, क्योंकि ब्रेकअप करने के आधे घंटे के अंदर कौन लड़की दूसरे का जुगाड़ करती है। खैर, बेंटट्टा के पास उसका दोस्त शॉन आकर उसकी पूरी राम कहानी सुनता है और उसे सलाह देता है कि वो जैसे सूजी की तरह ही अपनी जिंदगी में आगे बढ़ जाए और नई नई हॉट हॉट लड़कियों के साथ गुलछर्रे उड़ाए, ताकि ये देखकर सूजी को जलन हो और वो उसके पास वापस आ जाए। दोस्तों, ये तकनीक सच में काम करता है। अगर आपकी बंदी भी आपको छोड़कर चली गई है तो आप दूसरे को पटाकर देख सकते हो, क्या पता वो वापस आ जाए। खैर, इधर चमड़े के मुंह से शॉन ये सब कुछ कह तो देता है, लेकिन लड़कियों के बीच में उसका कैरेक्टर भी कुछ खास नहीं था और लड़कियों को छेड़ने की वजह से वो काफी बार जूते चप्पल भी खा चुका है। इसीलिए बेंटट्टा अपना मन बहलाने के लिए आर्ट क्लास ज्वाइन करता है। दरअसल वो बचपन से ही पाब्लो पिकासो की तरह एक मशहूर पेंटर बनना चाहता था और ब्रेकअप के बाद अब वो अपने इस हुनर को निखारना चाहता है। खैर, दिन के उजाले में वो अपने आप को किसी तरीके से हस्त व्यस्त रखता है, लेकिन रात होते ही उसका अकेलापन और सूजी की चिंता उसे नोच नोच कर खा रहा था। आंख बंद करने पर उसे सूजी ही सूजी दिखाई देता है और इसी चक्कर में वो पूरी रात सो नहीं पाता। वो सूजी को कॉल लगाकर उसे उसके जिंदगी में वापस आने के लिए भी कहता है, लेकिन सूजी तो अपने नए बॉयफ्रेंड के साथ सो रही थी, इसीलिए वो उसे ठीक से भाव नहीं देती। बेंटट्टा समझ चुका था कि उसका अब पूरी तरीके से कट चुका है। इसके बाद वो वही घिसी पिटी सूजी को सोच सोच कर एक हफ्ता गुजार देता है। इन सात दिनों में वो किताबें पढ़ना, अकेले ही बहुत सारे शहरों में घूमना वगैरह वगैरह बहुत काम करता है ताकि वो सूजी को भूल सके। लेकिन सूजी तो उसके दिमाग में बरसात के मौसम में चमगादड़ की तरह चिपकी हुई थी, जो उतरने का नाम नहीं ले रही थी। इसी बीच एक दिन बिनटट्टा एक लोकल supermarket में ऐसे ही चिल्लर लेकर भटक रहा था। तभी वो वहाँ पर एक जॉब वैकेंसी का पोस्टर देखता है। उसे पैसों की बहुत तंगी थी और वक्त उसके पास बहुत पड़ा हुआ था, इसीलिए वो अपना Aadhaar card, PAN card, school certificate वगैरह वगैरह लेकर उस supermarket के मैनेजर के पास पहुंच जाता है। मैनेजर उसके सर्टिफिकेट को अच्छे से देखकर अगले दिन उसे उसके supermarket में चपरासी के काम पर रख लेते हैं। बिनटट्टा की तरह ही वहाँ पर काम कर रहे सभी लोग अपने वक्त को गुजारने के लिए बहुत सारे नुस्खे अपनाते थे, जैसे कि Sharon नाम की एक लड़की कभी घड़ी नहीं देखती थी, क्योंकि उसे लगता था कि घड़ी देखने से वक्त धीरे धीरे गुजरता है, इसीलिए वो अपने हैंडवॉच में एक स्टिकर चिपका कर रखती थी। अरे यार, अगर इसको वक्त ही नहीं देखना था तो घड़ी पहनती क्यों है ये? खैर जो भी है, वहाँ पर काम कर रहे सभी लोग अपने वक्त को गुजारने के लिए कोई ना कोई देसी जुगाड़ करते थे। कोई कस्टमर की फिरकी लेता था तो कोई कस्टमर के थैले में ऊटपटांग चीजें डाल देता था और कुछ तो शॉपिंग मॉल को ही प्लेग्राउंड समझकर उसमें रेस भी किया करते थे। बेंटट्टा उन सभी में से बहुत अलग था, क्योंकि उसके अंदर एक ऐसी सुपर पावर आ गई थी जिससे वो समय को स्थिर करके कुछ भी कर सकता था। वो इसका गलत इस्तेमाल भी कर सकता था, जैसे कि वो टाइम को फ्रीज करके पैसों की चोरी कर सकता था, लड़कियों के साथ संभव कर सकता था, लेकिन वो अपने इस सुपर पावर को सिर्फ अपने ड्राइंग के कला को निखारने के लिए ही इस्तेमाल करता है। वो supermarket में शॉपिंग करने आई हॉट हॉट लड़कियों को गलत गलत पोजीशन में फ्रीज करता और फिर उनके कपड़े उतार कर उनकी स्केच बनाता था। दोस्तों, ये मूवी 18 प्लस है, इसीलिए इस मूवी में ऐसे बहुत सारे सीन है जो आप अपने फैमिली वालों के साथ नहीं देख सकते, तो कृपया करके इस मूवी को अपने फैमिली वालों के साथ मत देखना। खैर, ड्राइंग हो जाने के बाद वो सभी लड़कियों को फिर से कपड़े पहनाकर उबासी लेता है और टाइम फिर से पहले के जैसा ही चल पड़ता है। अगली सुबह बेंटट्टा से मिलने के लिए उसका बेस्ट फ्रेंड सॉन उसके घर पर आता है। उन दोनों की बातों से यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो दोनों बचपन के गहरे दोस्त हो सकते हैं, लेकिन उन दोनों की सोच एकदम विपरीत है। बिनटट्टा ईमानदारी और वफादारी से तरक्की करना चाहता है, वहीं शॉन को बचपन से ही लड़कियों की पैंटी देखना बहुत पसंद है। बचपन में वो एक लड़की को इसलिए पैसे देता था ताकि वो लड़की उसे अपनी कच्छी उतार कर दिखाए। खैर, अगले दिन बेंटट्टा काम करते करते Sharon को देख रहा था, तभी उसके साथ काम कर रहे उसके दो दोस्त आकर उसका इज्जत उतार देते हैं। इसके बाद लॉकर रूम में बेंटट्टा Sharon के साथ उस बारे में बात करता है और उसके साथ अपना सैंडविच भी शेयर करता है। Sharon के साथ उसे काफी अच्छा लग रहा था और वो इस पल को फ्रीज करना चाहता था, लेकिन वो ऐसा नहीं करता। दरअसल वो Sharon से प्यार करने लगा था। इसी बीच बिनटट्टा को उन दोनों बदमाशों में से एक कहता है कि उसे मतलब उस बदमाश को Sharon ने उसके साथ शाम को मूवी देखने के लिए बुलाया है। ये बात सुनकर बिनटट्टा का बना बनाया दिल टूट जाता है और वो सोचता है कि उसके साथ ही ऐसा क्यों होता है। असल में बचपन में वो जब स्कूल में पढ़ता था तब उसे एक लड़की से प्यार हो गया था जो कि उसी के स्कूल की सबसे सुंदर लड़की थी, लेकिन बेंटट्टा के अंदर उसके साथ बात करने की हिम्मत नहीं थी। इसी बीच एक दिन उस लड़की का एक एक्सीडेंट में हाथ टूट जाता है और उसके हाथों में प्लास्टर का लेप चढ़ाना पड़ता है। कुछ दिन बाद जब वो ठीक हो चुकी थी तब प्लास्टर के हटाने पर उसके पूरे हाथ में बाल ही बाल उग गए थे। सभी बच्चे उसका काफी मजाक उड़ा रहे थे और वो काफी रो रही थी। उस मुसीबत के घड़ी में बेंटट्टा उसका साथ देता है, जिससे वो लड़की बेंटट्टे के ऊपर इम्प्रेस होती है। एक दिन वो लड़की बेंटट्टा को खोपचे में बुलाकर कहती है, बेंटट्टा मैं तुम्हें किस करना चाहती हूँ। इसके जवाब में बेंटट्टा कहता है, नहीं नहीं आज नहीं कल करना, आज मैंने मुंह नहीं धोया। खैर अगले दिन बेंटट्टा मुंह धोकर उससे मिलने के लिए पहुंचता है, लेकिन कई घंटों तक इंतजार करने के बाद भी वो लड़की नहीं आती।
स्कूल आने पर बेंटट्टा को पता चलता है कि वो लड़की उसके पेरेंट्स के साथ उस शहर को छोड़कर किसी दूसरे शहर में शिफ्ट हो गई है। खैर, इधर supermarket का मैनेजर अपने सभी स्टाफ को एक जगह पर बुलाकर उनसे कहता है कि वो लोग संडे को एक फुटबॉल मैच खेलने जा रहे हैं। दरअसल वो मैनेजर फुटबॉल का बहुत शौकीन था और अपनी एक टांग तुड़वाने से पहले वो फुटबॉल खेला करता था। बेंटट्टा और उसके साथ काम कर रहे बाकी तीनों को झाट भर फुटबॉल खेलना आता था, लेकिन मैनेजर के ज़ोर ज़बरदस्ती करने पर उन्हें फुटबॉल खेलने के लिए हाँ कहना पड़ता है। आगे फुटबॉल मैच के दौरान उनका टीम बड़ी बुरी तरीके से हार रहा था, क्योंकि उनका दुश्मन टीम 26 गोल से आगे निकल चुका था और वो लोग अभी तक एक गोल भी नहीं कर पाए थे। इसी बीच फुटबॉल खेलते खेलते बेंटट्टा बहुत थक जाता है, इसीलिए वो टाइम को पॉज करके कैफेटेरिया में कुछ खाने के लिए पहुँचता है। वहाँ पर एक आदमी को छोड़कर सभी लोग स्टैचू बने हुए थे। ये देखकर बेंटट्टा समझ जाता है कि वो दुनिया में इकलौता नहीं है जो समय को फ्रीज कर सकता है। खाना खाने के बाद जब वो उबासी लेता है, तब समय फिर से चल पड़ता है। इधर फुटबॉल खेलने के दौरान मैनेजर बहुत बुरी तरीके से घायल हो चुका था और उनके नाक से खून की नदियाँ बह रही थी। इसीलिए गेम को वहीं पर ही समाप्त करके सभी लोग मैनेजर को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। उसी शाम बेंटट्टा Sharon को लेकर कॉफ़ी पीने के लिए एक कॉफी शॉप पर जाता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि Sharon अभी सिंगल है और छह महीने पहले ही उसका उसके बॉयफ्रेंड के साथ ब्रेकअप हो चुका है। Sharon यहाँ पर बिनटट्टा को बताती है कि उसे ऐसे लड़के पसंद है जो हाथों की कला जानता हो या फिर कोई आर्टिस्ट हो, क्योंकि एक आर्टिस्ट के पास ही असली खूबसूरती को देखने का हुनर होता है। खैर, उस रात बेंटट्टा पहली बार Sharon को किस करता है, लेकिन होठों पर नहीं, बल्कि गालों पर। अगले दिन मैनेजर बेंटट्टा और उसके साथ काम कर रहे सभी को अपने पास बुलाते हैं। दरअसल अगले दिन उनका बर्थडे था, इसीलिए मैनेजर बेंटट्टा और बाकी लड़कों के छोटे छोटे कंधों में अपने जन्मदिन की तैयारी के लिए उन्हें अलग अलग काम देता है। मैनेजर बेंटट्टा को शाम को पार्टी में एक स्ट्रिप डांसर को लेकर आने के लिए कहता है, जिसमें बेंटट्टा भी मैनेजर को ना नहीं कह पाता। इसके बाद बेंटट्टा स्ट्रिप डांसर ढूँढने के लिए अपने दोस्त शॉन की मदद लेता है, क्योंकि उसने ज़िंदगी में कभी क्लब नहीं गया था। शॉन को लड़कियों के बीच में रहने का पूरा का पूरा एक्सपीरियंस था, इसीलिए वो एक स्ट्रिप डांसर का जुगाड़ कर देता है। अगली सुबह बेंटट्टा को एक अनजान आदमी का कॉल आता है, जो ये दावा करता है कि वो एक आर्टिस्ट है और वो शहर के आर्ट गैलरी में बेंटट्टा के बनाए हुए तस्वीरों को प्रदर्शित करना चाहता है। ये बात सुनकर बेंटट्टा बहुत खुश हो जाता है, क्योंकि ज़िंदगी में पहली बार किसी ने उसके इस अनजान हुनर का सराहना किया था। लेकिन उसे इस बात का पता नहीं था कि ये कॉल उसे कोई आर्ट गैलरी से नहीं, बल्कि उसके साथ काम कर रहे उन दोनों बदमाशों ने किया था। खैर, शाम को Sharon को लेकर मैनेजर के घर में चल रहे पार्टी में पहुँचता है। उस पार्टी में बेंटट्टा की एक्स गर्लफ्रेंड भी मौजूद थी, जो बेंटट्टा को एक दूसरे लड़की के साथ देखकर बहुत जलती है। इसी बीच बेंटट्टा जब बाथरूम जा रहा था, तब वो उसे बुलाकर उससे बात करती है और सब कुछ भुलाकर उसे उसके साथ फिर से रिलेशन पर आने के बारे में भी बात करती है। बेंटट्टा अब उससे नहीं, बल्कि Sharon से प्यार करने लगा था, इसीलिए वो उसे साफ़ साफ़ मना करता है। लेकिन फिर भी वो लड़की बेंटट्टा को ज़ोर ज़बरदस्ती किस करती है। इधर नीचे से Sharon भी ये सब कुछ देख रही थी और वो बेंटट्टा के ऊपर नाराज़ होकर वहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाती है। बेंटट्टा उसके घर जाकर उसे मनाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो तो उसके ऊपर बहुत गुस्सा थी, इसीलिए वो उसकी एक भी बात नहीं सुनती। अब फिर से ब्रेकअप होने की वजह से बेंटट्टा को फिर से रात में नींद नहीं आती और सारी रात वो बस Sharon के बारे में ही सोचता रहता है। अगले दिन वो अपने कुछ बेहतरीन कलाओं को लेकर आर्ट गैलरी में पहुँचता है, जहाँ पर पहुँचने पर उसे आर्ट गैलरी के मालिक से पता चलता है कि उन्होंने उसे कॉल किया ही नहीं था, यानी किसी ने जानबूझकर उसका मजाक बनाया है। यहाँ पर बेंटट्टा के बनाए हुए तस्वीरों को उस आर्ट गैलरी का मालिक देख लेता है और उसके इस हुनर से वो काफी प्रभावित होता है। वो बेंटट्टा को एक मौका देकर कहता है कि वो उसके तस्वीरों को आर्ट गैलरी में प्रदर्शित करना चाहता है। इसके कुछ दिनों बाद उस आर्ट गैलरी की तरफ से Sharon को एक इन्विटेशन आता है। Sharon जब उस आर्ट गैलरी में पहुंचती है तब वो चारों तरफ बस उसी की ही तस्वीर देखती है जो कि दरअसल बेंटट्टा ने बनाया था। ये सब कुछ देखकर उसे इस बात का एहसास होता है कि बेंटट्टा उससे कितना प्यार करता है। बेंटट्टा भी यहाँ पर Sharon को उस रात के बारे में सफाई देने लगता है। तब Sharon उसकी एक भी बात ना सुनकर कहती है कि वो भी उससे बेहद प्यार करती है। वो दोनों यहाँ पर एक दूसरे को किस करते हैं, जिसके बाद बेंटट्टा वक्त को फिर से फ्रीज करके Sharon को लेकर वहाँ से चला जाता है। और दोस्तों इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी भी समाप्त हो जाती है।